अल केसाई न्यूज आज तक आज ये अम्दावादना वटवा विस्तार्वाँ खंदक कमेटी वटवा तरफ थी बीवी तड़ाव खाते खंदक इटले आग उपर मातम नो एक भवे पोगराम नभी ना नवासा अज़त इमाम उसेन अले सलाम न यादमा आयोजन करवा मावेल आपरसंगे वटवा भाजबना अगरणियों नेताओ कॉर्परेटरों तेमज गुजरात उर्दू बोडना मेंबर जैनूर अन्चारी बीजा एले सुन्नत ना अगरणियों आजरियापी आपरसंगे दर्वर्ष्णी जेम आवर्षे पन खंदक पर चालवा अंकित सानाम न युवके आगुपर चाली कॉमी एकतान उदारन पूरु पाड़ियोतू आगुपर चालवा ना कार्यकरम बात खंदक कमीटी तरफ थी आ पोग्राम मा सहकार आपवा बजल वटवा पुलिस टेशन ना पी आई साइप पी एसाइ साइप तेमाज अनिया पुलिस टेशन स्टाफ नो आभार माने होतो आप उपरांद भाजबना कॉर्परेटर तरफ थी मुकवा मावेल ठंडा मिनेरल पाणी नी मोटर माते हैं तेमनो खुब कुब आभार मावेल तो साबान नी हड़किया ओल केस आई नियू आज तक मावेल ठंडा मावेल ठंडा मावेल तो सफेद लिबास इसलिए पहिंते हैं कि वो इहराम हज है तो काला लिबास इहराम हजा है एक सेर सुनाओं सब बोलेंगे इधर सभी सब बोलेंगे मामिला मेरा नहीं है हुसाइन जैसे मौला का है मामिला जब मौला ना कर रहे तो चुप रह सकते हैं लेकिन जब मामिला मौला का आजाए तो कोई चुप रहे काला लिवास पहने हुए हर तरफ हुसाइन के अजादार है तो ये शेर सुन ले उस्ताद उशोरा अल्लामा सालिक लखनवी का कि कर्बला तेरे मुकदर की ये बेदारी है कर्बला तेरे मुकदर की ये बेदारी है काबा पहने हुए पहुशा के अजादारी है एक मरतबा अपने भाई सज्जाज से सकीना ने कहा था भाईया जब मैं मर जाओं तो मैं ये नम जगां दफन करना इसलिए कि प्यास लबों से गुजर के हलस से गुजर के हड्डियों में उतर आई है भाईया तो मुझे वो जहना दफन करना कि जब सकीना की शहादत हो गई तो फिर यजईद ने बुलाया है सेदे सज्जाद को और का आप हमने रहाई का फैसला किया है सेदे सज्जाद और आप इस तक पर लेड़ जाए हदाद आचुका है लोहा काटने वाला हाथ की हटकरी पाओं की बेड़ी और कमर का लंगर निकाला लेकिन वो जो गले कम तो यजईद खफा हुआ का अप इतनी देर हो गई गले का तौक नहीं निकला का तुझे नहीं मालूम कि कितना मोटा तौक है एक भारी हथोड़ी भेज दे भारी हथोड़ी आई उसने अपने जिस्म की पूरी ताकत को समेट के जो तौक पर हथोड़ी मारी तो किसी तरह तौक तो सज्जाद अलिएससलाम के गले से निकला मगर फिर वो लोहा काटने वाला बेहोश होके गिर पड़ा जो पुछ बेर के बाद होश आया तो पूछा किसी में बेहोश क्यूं हो गया तो तो बड़ा जियाला है तो तो बड़ा सख्ट जान है तेरा काम ही इस तरह का है का मैंने इस कैदी की गर्दन पे अतना गहरा जखम देखा कि मुझसे परदाश नहो सका अजादारों और हुसीनियों जो जखम एक हद्दाद नह परदाश कर सके जब जैनम ने देखा होगा तो कैसे बर्दाश किया होगा तो मारी रहाई पर कुर्बान आये सचार का बेटा रहा होगे हाँ भूपी अम्मा रहा हो गया और क्या गुफ्टुगू हुई का यजीद ने ये कहा है कि जी चाहे यहां रहें जी चाहे मदीने जाएं मातम नहीं किया है एक मकान खाली करा दे लोग अज़ादारों एक मकान खाली हुआ और तीन दिन तक या दूसरी रवायक के मताबिक मगर किसी तरह शेहदादी जैनम अमारी नहीं बैठी जनाब सज्जाद में रोते हुए का फूपी अमा आप तो सब्सक्राइब न दे देना का क्यो फूपी अमा का बेटा अभी शाम का खायद खाना बढ़ेगा रास्ते में जब तक शाम का खायद खाना न गुजर जाएगा अभी मैं पहिदर चलूँगी अज़ादारो सहजादी जनब पहिदर चली तब चलते चलते शाम का खायद खाना आया झाह चलते खायदारो सहजादी में झाल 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 रूदा दे घम सुनाने आई हु कर बना एरुम तेरा मजाने आई हु कर बना हर जखम ताजियाने का संजीरों के निशा भी या तुझे दिखाने आई हु कर बना एरुम तेरा मजाने आई हु कर बना एरुम तेरा मजाने आई हु कर बना बाजार से जिल्दान से दर्बार से होकर बाजार से जिल्दान से दर्बार से होकर पल चैन के बिताने आई हु कर बना एरुम तेरा मजाने आई हु कर बना एरुम तेरा मजाने आई हु कर बना जिल्दान में सकीना के हालात बताकर तुझ को भी अब रुलाने आई हु कर बना एरुम तेरा मजाने आई हु कर बना बनारम तेरा मजाने आई हु कर बना रुपाई ना में आपके लाशे पे ऐई हुसें रो पाई ना मैं आपके लाशे पे आई हुसें अब हाले दिल सुनाने आई हुं कर्बला रों के रामजाने आई हुं कर्बला रों के रामजाने आई हुं कर्बला लोगों न भूलना कभी खबरे हुसें को लोगों न भूलना कभी खबरे हुसें को दुनिया को ये बताने आई हुं कर्बला रों के रामजाने आई हुं कर्बला रों के रामजाने आई हुं कर्बला कल जिनका कर्बला में न मैं घम मना सकी कल जिनका कर्बला में न मैं घम मना सकी फर्षे अज़ा बिचाने आई हुं कर्बला रों के रामजाने आई हुं कर्बला रों के रामजाने आई हुं कर्बला आई हुं कर्ने तुर्बत पे मजलिस बापा तेरी आई हुं कर्ने तुर्बत पे मजलिस बापा तेरी बोहा तेरा सुनाने आई हुं कर्बला रों के रामजाने आई हुं कर्बला झाल झाल लगना झाल झाल